टीवी के पॉपुलर सीरियल फना में हमने अब तक देखा, पाखी घर आती है और अगस्त्य को शक की नज़रों से देखती है और बहुत ही अलग तरीके से अगस्त्य से बात करती है। आगे अगस्त्य पाखी के पापा से कहते हैं, आपका वीज़ा जल्द आ जाएगा और तब तक आप सही से रहिए, कुछ गलत मत करिएगा। आगे पाखी कहती है, जब तक मैं हूँ पापा को कुछ नहीं हो सकता है। आगे मोहित पाखी से कहता है, अपनी रिंग निकाल दो और डिवाइस से चेक करो कि कहाँ कहाँ कैमरा है। आगे पाखी कैमरा ढूंढती है और अगस्त्य आ जाता है और फिर पाखी डर जाती है। वहीं पाखी आधी रात को उठती है और ईशान आ जाता है और पाखी कहती है, ईशान अब तक हम बस इस कहानी का किरदार थे, लेकिन अब कहानी को एक नया मोड़ देने का वक्त आ गया है। अगस्त्य ने बहुत बुरा किया है, उसके किए की सज़ा उसे दिलवा कर रहेंगे। आगे ईशान कहता है, पाखी मैं तुम्हें बता नहीं सकता कि मैं कैसे बाहर निकला हूँ इससे, ये कैसा प्यार है अगस्त्य का। आगे पाखी बहुत ही गिल्टी फील करती है ईशान के लिए। वहीं ईशान पाखी को नर्स के बारे में कहता है जिसने उसकी हेल्प की है और ईशान युग के बारे में भी बताता है। वहीं पाखी कहती है, अगस्त्य को लगता है ना कि कोई उसको पकड़ नहीं सकता है, लेकिन अगस्त्य का चेहरा पूरी दुनिया के सामने मैं लेकर आऊंगी। आगे अचानक से अगस्त्य आ जाता है और पाखी चॉकलेट खाने का नाटक करती है। वहीं पाखी मोहित को एक कैमरे की फ़ोटो भेजती है और मोहित कहता है, ये एक आई स्कैनर है और तुम्हें अगस्त्य के आंखों की फ़ोटो लेनी होगी, उससे कुछ हेल्प मिल जाएगी। यहाँ एपिसोड खत्म हो जाता है। अब जैसे पाखी जासूसी कर रही है अगस्त्य की, क्या अगस्त्य इस बात से रूबरू हो पाएगा? चलिए देखना ना भूले फना। टेलीविज़न की लेटेस्ट अपडेट्स को जानने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।